नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। अगर आप भी राशन कार्ड धारक है और सरकार की मुफ्त राशन योजना का लाभ उठा रहे हैं तो सावधान हो जाए, क्योंकि हो सकता है कि आपका राशन कार्ड आने वाले समय में बंद हो जाए। जी हां, आपने सही सुना। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार बिहार की नीतीश सरकार जल्द ही लाखों राशन कार्ड धारकों के राशन कार्ड को बंद करने जा रही है। इसको लेकर नया नियम बन गया है, जिसका सीधा असर अब उन लोगों पर पड़ने की संभावना जताई जा रही है जो किसी सरकारी कार्यालय में नौकरी करने का काम कर रहे हैं। साथ ही संविदा कर्मी भी इस आदेश की जद में जल्द ही आने वाले हैं। इसको लेकर सरकार ने साफ निर्देश दिया है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के दायरे में शामिल वैसे अपात्रों का राशन रद्द किया जाता है जो नियम के मुताबिक से पात्रता रखने का काम नहीं करते हैं। इसीलिए अब राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत ये संशोधन भी किया गया है। विनय कुमार की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार राज्य के शहरी क्षेत्र के अतिरिक्त ग्रामीण क्षेत्र के चार पहिया वाहन प्रायुक्त करने वाले परिवार, सरकारी नौकरी करने वाले परिवार, आयकर अदा करने वाले, एक सिंचाई वाले उपकरण के साथ ढाई एकड़ सिंचित भूमि, पांच एकड़ सिंचित भूमि, व्यावसायिक कर अदा करने वाले और अन्य साधन संपन्न परिवार को अपना राशन कार्ड वापस करने का निर्देश दिया गया है। सरकार की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार अब ऐसे लोगों के राशन कार्ड रद्द करने या उससे नाम हटाने के लिए 31 मई तक पूरे राज्य भर में विशेष अभियान चलाने को कहा गया है। खाद्य सचिव विनय कुमार की तरफ से इस संबंध में सभी जिलाधिकारियों को निर्देश भी जारी कर दिया गया है। वहीं बिहार में मिलने वाले राशन कार्ड की बात करें तो राशन कार्ड को तीन वर्गों में बांटा गया है। राज्य के जो परिवार गरीबी रेखा से ऊपर आते हैं उन परिवारों के लिए राज्य सरकार द्वारा एपीएल राशन कार्ड जारी किया गया है। एपीएल राशन कार्ड का रंग नारंगी होता है और जो परिवार गरीबी रेखा से नीचे आते हैं और जिनको वार्षिक आय दस हजार रुपए से कम है उन परिवारों के लिए भी सरकार द्वारा बीपीएल राशन कार्ड जारी किया गया है। बीपीएल राशन कार्ड का रंग लाल होता है और जो बहुत ही ज्यादा गरीब लोग हैं उन लोगों के लिए एएवाई राशन कार्ड जारी किया जाता है। एएवाई राशन कार्ड का रंग पीला होता है। ये राशन कार्ड परिवार की स्थिति और आय के आधार पर जारी किए गए हैं। इन्हीं राशन कार्ड की मदद से बिहार के लोगों को सरकार की तरफ से राशन की दुकानों पर भेजे जाने वाले खाद्य पदार्थ जैसे गेहूं, चावल, केरोसिन, चीनी आदि रियायती दरों पर उपलब्ध कराए जाएंगे। राज्य के जो लोग आर्थिक रूप से बहुत कमजोर है और वो अपने और अपने परिवार के जीवन यापन के लिए पर्याप्त रूप से खाद्य पदार्थ नहीं खरीद सकते हैं, वो लोग इस राशन कार्ड के जरिए सस्ती दरों पर खाद्य पदार्थ खरीद सकते हैं और अच्छे से अपना जीवन यापन कर सकते हैं। इसी बीच जो राशन कार्ड धारी है उनके लिए हमारे पास एक अहम जानकारी है। विभाग की तरफ से हाल ही में ये भी जानकारी प्रदान की गई है कि राशन कार्ड को आधार कार्ड से जोड़ा जा रहा है, जिसके लिए आधार सीडिंग का काम तेज कर दिया गया है। ऐसे में अगर आपने अपना राशन कार्ड आधार कार्ड से नहीं जोड़ा तो जल्दी करें। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।